2 मिनट या 2.5 मिनट की वीडियो बनाते हैं, 1-2 मिनट में उसको वीडियो उसकी भेज देते हैं रिटर्न। अगर वो डिलीट के लिए बोलता है तो मुझसे डिलीट चार्ज मांगते हैं।
Facebook पर एक लड़की आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजेगी, अगर आपने उसे एक्सेप्ट किया तो आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। Instagram पर एक लड़की आपसे जुड़ना चाहेगी, अगर आप उससे जुड़ गए तो समझिए बहुत बड़ी मुसीबत से जुड़ गए। Facebook मैसेंजर पर, Instagram पर, Twitter पर एक लड़की के जरिए आपसे नंबर मांगा जाएगा और अगर आपने नंबर दे दिया तो समझिए मुसीबत को न्योता दे दिया। व्हाट्सएप पर एक लड़की की तरफ से आपके पास वीडियो कॉल आएगा, अगर आपने उठा लिया तो आपके साथ बहुत बड़ा धोखा हो जाएगा। वीडियो कॉल के जरिए वो लड़की आपसे 30 सेकंड बात करेगी और उसी वक्त से आपकी जिंदगी में मुसीबतों का अंबार शुरू हो जाएगा। सिर्फ एक वीडियो कॉल आपका बैंक अकाउंट खाली कर देगा, आपका चैन लूट लेगा और कभी ना खत्म होने वाला दर्द दे जाएगा। स्मार्टफोन और सोशल मीडिया के युग में यह रिपोर्ट आपको मुसीबत से बचना सिखाएगी। आप इसे आगाह करने वाली इन्वेस्टिगेशन कह सकते हैं। ये आपके और आपके परिवार के हित में है।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी कंडवाल और आप देख रहे हैं times now Navbharat पर आज ये खास रिपोर्ट जिसमें हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक ऐसा खुलासा जो आपके लिए, आपके परिवार के लिए बहुत जरूरी है। ये देश के 40 करोड़ लोगों को बचाने वाला इन्वेस्टिगेशन है। और क्यों ये जरूरी है? क्योंकि आजकल कौन सोशल मीडिया पर मौजूद नहीं है, लेकिन आप में से हर वो शख्स जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करता है उसके लिए ये पड़ताल देखना बहुत जरूरी है। शुरू से अंत तक आप जरूर देखें, क्योंकि ये खतरनाक रिपोर्ट आपको बताएगी कि सोशल मीडिया में जब आप मौजूद रहते हैं तो उस पे आने वाले मैसेजेस कैसे आपको किसी खतरनाक एंड तक ले जा सकते हैं और ये आपके लिए क्यों खतरनाक है और इसमें फंसने के कितने चांसेस हैं। आप जब देखेंगे कि ग्राउंड पर सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले लोगों को किस तरह से लूटा जा रहा है, किस तरह से उनको तंग किया जा रहा है, तो आप समझेंगे कि इस खबर की तह तक जाना कितना जरूरी है।
विक्टिम्स से हम बात करेंगे कि आखिर में हुआ क्या था।
उनको किस तरह से इस जाल में फंसाया गया। हम उनका नाम आपको नहीं बताएंगे। कुछ सुरक्षा के मामलों को लेकर ये चीजें बहुत जरूरी हो जाती हैं जिनका ख्याल नवभारत रखता है।
TIMES now Navbharat ये सच आपके सामने इसीलिए ला रहा है ताकि किसी भी शख्स के साथ वो धोखा ना हो जो इनके साथ हुआ, ताकि कोई उस चक्रव्यूह में ना फंसे जहां से बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है।
मेरे से करीब 25,000 रुपये मांगे गए। मैंने शुरुआत में उनसे काफ़ी बोला कि आप ये वीडियो डिलीट कर दें और ऐसा ना करें, लेकिन ना चाहते हुए भी मेरे को आखिरकार उनको 15,000 रुपये देने पड़े।
ये वो चंद लोग हैं जिनकी कहानी परेशान करने वाली। online scam के ये वो शिकार हैं जिनके साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ, बहुत बड़ा छल हुआ। इनका नाम और इनकी पहचान जरूरी नहीं, अगर कुछ जरूरी है तो इनकी कहानी, इनकी आप बीती। आप इन्हें सुनेंगे तो आप सुरक्षित रह पाएंगे, बहुत बड़ी मुसीबत से बच सकेंगे।
काफ़ी डर गया था मैं। उनसे काफ़ी मैंने रिक्वेस्ट करी, मैंने एक दो बार नंबर भी ब्लॉक किया तो मुझे बार बार नए नए नंबर से मैसेज आने लगे और वो धमकियां भी बढ़ती गई। तो फाइनली थोड़ा सा डर के मैंने उन्हें 5,000 रुपये दिए, पर वो माने नहीं। उसके बाद भी वो पैसे मांगते गए तो 15-20 हज़ार तक जब तक मैं दिए नहीं तब तक वो मेरे पीछे पड़े रहे। अगले 3-4 दिन तक मेरी ज़िंदगी काफ़ी नर्क सी हो गई थी।
ये तो सिर्फ कुछ लोग हैं, हकीकत तो यह है कि देश में हर रोज सैकड़ों हजारों लोगों के साथ ऐसा धोखा हो रहा है। उनके साथ जो सोशल मीडिया यूजर्स हैं, चाहे आम लोग हों या पैसे वाले, मिडिल क्लास हों या हाई प्रोफाइल, मसलन नेता, अफसर, डॉक्टर, प्रोफेसर, बिजनेसमैन, स्टूडेंट्स, यहां तक कि वकील और वर्दी वाले भी।
हमने देखा है कि इसमें समाज का हर वर्ग, चाहे वो डॉक्टर हो या कोई प्रोफेसर हो, इवन काफ़ी हाई प्रोफाइल केसेस भी हमारे पास सामने आए जिसमें वो लोग इन्वॉल्व थे। तो ये लोग टारगेट करते हैं कि किससे ये लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसा एक्सटोर्ट कर सकते हैं।
आखिर एक फ्रेंड रिक्वेस्ट, उसकी एक्सेप्टेंस और फिर एक वीडियो कॉल किसी के लिए किस तरह से काल बन जाती है। इंटरनेट और सोशल मीडिया के इस दौर में यह जानना और समझना बेहद जरूरी है, क्योंकि जब आप इसे जानेंगे, इसे समझेंगे, तभी इससे बच पाएंगे। जानकारी ही इस online scandal से बचने का एकमात्र उपाय, इकलौता हथियार।
सोशल मीडिया पर तमाम ऐसी प्रवृत्ति के लोग हैं जो लोग आपसे पैसे ऐंठने के लिए लगातार काम करते हैं। ये लोग आपको पहले दोस्त बनाते हैं, दोस्त बनाने के बाद आप ही को धोखा देते हैं और उसके बाद आपसे पैसे ऐंठते हैं। ये पूरा नया धंधा इनका ऑनलाइन चल रहा है। ये एक पूरी मॉडस ऑपरेंडी है जो कि ऑनलाइन काम करती है। यहाँ पर लोग चाहे वो Facebook, व्हाट्सएप, Twitter पे हों या फिर Instagram तक पे हों, इन चारों सोशल मीडिया ऐप पर इस वक्त खतरे में हैं, क्योंकि वो लोग आपके आकर दोस्त बनेंगे और आपको ही बाद में धोखा देंगे और आपको संभलने का मौका तक नहीं मिलेगा।
इस खतरनाक खेल की शुरुआत होती है Facebook से। एक अनजान और आकर्षक चेहरे वाली लड़की की प्रोफाइल से फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है और जिसने भी ये फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली, समझो वो बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ गया। फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते ही मैसेज पर मैसेज आने शुरू हो जाते हैं, बातचीत होने लगती है और वो आपसे कई सवाल पूछती है, जैसे आप कहां रहते हैं, आप क्या करते हैं, आप कहां जाते हैं, और उसके बाद फिर वो आपसे व्हाट्सएप का नंबर मांगती है। और अगर एक बार इस लड़की को व्हाट्सएप का नंबर दे दिया तो समझिए कि वो बहुत बड़े चक्कर में फंस गया।
एक Facebook रिक्वेस्ट, फ्रेंड रिक्वेस्ट के ज़रिए या व्हाट्सएप पे चैटिंग के ज़रिए अननोन नंबर से एक लड़की की डीपी लगाकर आपको अप्रोच किया जाता है। आम आदमी उस झांसे में आ जाता है और उनके साथ एक सेक्सुअल वीडियो चैट की जाती है और उनकी वीडियो को रिकॉर्ड करके फिर उनके साथ blackmailing की जाती है।
जैसे ही कोई अनजान लड़की को अपना व्हाट्सएप नंबर देता है, दूसरी ओर से एक वीडियो कॉल आती है। जैसे ही शख्स कॉल रिसीव करता है, वो blackmailing गैंग का शिकार हो जाता है।
व्हाट्सएप पर कॉल रिसीव करते ही दूसरी तरफ एक लड़की दिखाई देती है। अमूमन वो लड़की बिना कपड़े के या फिर कम कपड़े में होती है, उसकी आवाज भी सुनाई देती है। फिर वो शख्स को कपड़े उतारने के लिए कहती है और अगर उस शख्स ने उस लड़की की बात मान ली तो वो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाता है, और अगर बात नहीं मानी तो भी मुसीबत में फंस जाता है। आखिर कैसे, हम बताते हैं।
वीडियो कॉलिंग के दौरान लड़की के कहने पर अगर कोई शख्स कपड़े उतार देता है या किसी तरह की अश्लील हरकत करता है, तो दूसरी ओर वीडियो कॉल की पूरी स्क्रीन रिकॉर्ड कर ली जाती है। इसके बाद कॉल कट हो जाती है।
कुछ ही देर में वो लड़की उस शख्स के मोबाइल पर एक वीडियो भेजती है, जिस वीडियो में वो लड़का न्यूड लड़की से बातें करते हुए, उसको देखते हुए, अश्लील हरकतें करते हुए पाया जाता है और उस वीडियो के बाद ही शुरू होता है वो पूरा blackmailing का खेल।
अगर किसी ने वीडियो कॉल रिसीव कर लिया और लड़की के कहने पर अश्लील हरकत नहीं की तो भी उसके साथ खेल हो जाता है। blackmailing गैंग वीडियो को मॉर्फ कर देता है। मतलब वीडियो का पहला हिस्सा व्हाट्सएप वीडियो कॉल होगा जो असली होगा, जिसमें वीडियो कॉल रिसीव करने वाला शख्स और न्यूड लड़की दिख रही होगी। उसके बाद का हिस्सा नकली होगा। इसी मॉर्फ वीडियो से वसूली की जाती है।
और जैसे आप वीडियो कॉल रिसीव करते हैं और लड़की उधर से नेकेड होना शुरू हो जाती है, तो एक टूल है जो स्क्रीन को कैप्चर कर लेता है। जो आपका स्क्रीन कैप्चर टूल आते हैं ढेर सारे, और ये फ्री में मिलते हैं, वो डाउनलोड किए रहते हैं, वो पूरा स्क्रीन कैप्चर कर लेते हैं। तो एक ही स्क्रीन में आप और वो नेकेड लड़की का फ़ोटो होता है और उसी फ़ोटो को दिखा करके वो ब्लैकमेल करते हैं। दूसरी टेक्नोलॉजी ये है कि वो लड़के इतने स्मार्ट हैं कि डीप फेक टेक्नोलॉजी का यूज करके सिंथेटिक इमेज बना लेते हैं, synthetic video, synthetic photograph, photo morph करके बना लेते हैं।
एक बार किसी ने वीडियो कॉल रिसीव कर ली, वीडियो कॉल पर बात कर ली, तो समझिए कि उसका अश्लील वीडियो बन गया।
ऑनलाइन ठगी करने वाले वो लोग उस वीडियो को पीड़ित शख्स को भेजते हैं और उससे पैसे मांगते हैं, उससे वसूली करने की कोशिश करते हैं और उसको ये भी कहा जाता है कि अगर उसके द्वारा पैसे नहीं दिए गए तो वो वीडियो उसके Facebook और Instagram के पेज पर डाल दिया जाएगा। उसके अकाउंट के जितने भी लोग हैं, यानी कि उसके परिवार के और ऑफिस के लोग हैं, वो देख पाएंगे और यहां तक कि YouTube पर भी उसका ये वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा।
जैसे इसमें एक अननोन नंबर से वीडियो कॉल आ रहा है तो हमारी कई बार इंस्टिंक्ट होती है कि पता नहीं कोई मेरा जानकार या कोई नोन वो कॉल कर रहा है, लेकिन हो सकता है कि वो कोई आपको हनी ट्रैप करने के लिए ही इससे कॉल कर रहा हो। तो एक सबसे बड़ी एक रीज़न, एक अवेयरनेस आपके लिए ये है कि आप ऐसी कॉल्स को एक्सेप्ट ना करें।
इज्जत नीलाम ना हो, शख्स बदनाम ना हो, इसके डर से वो इस गिरोह के खाते में डिमांड के मुताबिक ऑनलाइन पैसे ट्रांसफर कर देते हैं। वसूली करने में भी अपराधी बेहद होशियारी से काम लेते हैं। ये पीड़ित से बड़ी रकम नहीं मांगते, 10,000 या 5,000 रुपए की डिमांड करते हैं। रकम छोटी होती है, इसलिए लोग मुश्किल से बाहर निकलने के लिए छोटी रकम दे देते हैं, पुलिस के पास नहीं जाते। उन्हें लगता है कि अगर मामूली रकम देने से इज्जत बचती है तो ये सबसे बेहतर रास्ता।
जो विक्टिम है वो खुद इन्वॉल्व होता है और उसको अपनी बदनामी का डर इतना ज़्यादा होता है कि वो कभी भी पुलिस को अप्रोच भी नहीं कर पाता एफआईआर रजिस्ट्रेशन के लिए। तो these people are actually going scot free, इनके बारे में पता नहीं चल पाता क्योंकि रिपोर्टिंग नहीं होती तो पुलिस भी नहीं कार्रवाई कर पाती।
ठग गिरोह पीड़ित से पेमेंट ऑनलाइन लेते हैं। सारा खेल ऑनलाइन होता है, शुरू से लेकर अंत तक।
इसमें सबसे डेंजर बात तो यह है कि एक बार पैसे देने के बाद भी ये उगाही गैंग उस पीड़ित का पीछा नहीं छोड़ता है, उसको वापस से धमकी देता है कि आपका वीडियो अभी भी हम Facebook, Instagram, Twitter और यूट्यूब पे वायरल कर देंगे। तो उससे वापस से हर सोशल मीडिया ऐप के नाम पर पैसे ऐंठे जाते हैं और ये चीज़ जब तक चलती रहती है जब तक पीड़ित या तो पुलिस के पास नहीं चला जाता या फिर पैसे देने से इनकार नहीं कर देता।
कोरोना काल में न्यूड कॉल्स से blackmailing का ये ऑनलाइन scandal बेहद बढ़ चुका है। देश में ऐसे मामले 500% तक बढ़ गए हैं। अब तक 800 से ज्यादा केस सामने आ चुके हैं, लेकिन ज्यादातर लोग पुलिस के पास नहीं जाते, रिपोर्ट नहीं करते। इसलिए ऐसे मामलों की असली संख्या कितनी बड़ी है ये किसी को नहीं पता।
बंदा घबरा जाता है पहले तो तुरंत, तो वो अपने बारे में बता के मामला शांत करने की कोशिश करता है, पर जैसे जैसे वो अपने बारे में बताना शुरू करता है, जो वो क्रिमिनल होते हैं वो और शातिर होते हैं, वो उस चीज़ को यूज़ करके उसको और ब्लैकमेल करते हैं।
सोशल मीडिया के जरिए blackmailing के इस नए मॉड्यूल से न सिर्फ पीड़ित परेशान है, बल्कि हर राज्य की पुलिस और साइबर सेल टेंशन में है। उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज यही है कि आखिर इससे निपटा कैसे जाए, इस खतरनाक खेल पर लगाम कैसे लगाई जाए। लखनऊ से आदर्श के साथ वरुण भसीन, दिल्ली, times now Navbharat.
हम।